Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel. Uh, इस video में भी हम लोग अपना Deep Learning प्लेलिस्ट कंटिन्यू करेंगे। आज के video में हम लोग एक बहुत छोटा सा टॉपिक कवर करेंगे। छोटा है बट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Uh, आज के video में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि एक Convolutional Neural Network और एक Artificial Neural Network में क्या सिमिलैरिटी होती है। साथ ही साथ हम पॉइंट ऑफ डिफरेंसेस भी डिस्कस करेंगे। आज का video इसलिए इंपॉर्टेंट है because आज का video देखने के बाद आपको आगे के जो वीडियोस हैं, जहां पर मैं स्पेसिफिकली आपको बैक प्रोपगेशन कैसे होता है CNN में वो समझाने वाला हूं, वहां पर आज के video का अंडरस्टैंडिंग बहुत काम आने वाला है। So that is why I would request you कि प्लीज़ ये video आप एंड तक देखना, ठीक है। सो और टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, let's start the video. So चलो गाइज let's start. अगर आपको याद होगा तो CNN जब मैंने पढ़ाना शुरू किया था तो जो फर्स्ट video हमने शूट किया था वो था इंट्रोडक्शन टू CNN, और वहाँ पर हमने एक टॉपिक डिस्कस किया था कि इमेजेस के ऊपर काम करने के लिए CNN क्यों यूज़ किया जाता है, ANN में क्या प्रॉब्लम है। तो वहाँ पे तीन प्रॉब्लम्स हमने डिस्कस की थी जो ANN face करता है। सो, पहला प्रॉब्लम था कंप्यूटेशनल कॉस्ट, मतलब अगर आप ANN को यूज़ करके इमेज क्लासिफिकेशन जैसा टास्क करोगे तो computationally it would be very very costly. Second was overfitting, and the third one was loss of important features like spatial arrangement of pixels. ठीक है, आप इमेज को वन डी में लाते हो और फिर उसको यूज़ करते हो तो टू डी में जो भी फीचर्स होते हैं इमेज के वो खो जाते हैं। तो ये तीन पॉइंट्स हमने डिस्कस किए थे। अब आज के video में मैं थोड़ा और डीपर जाना चाहता हूँ और आपको समझाना चाहता हूँ कि CNN और ANN में क्या डिफरेंस है। In fact not only differences, मैं सिमिलैरिटीज़ भी डिस्कस करना चाहता हूँ because हमारा जो अगला video है वहाँ पे हम बैक प्रोपगेशन पढ़ने वाले हैं, CNN के ऊपर कैसे अप्लाई करना है बैक प्रोपगेशन को, हम वो पढ़ेंगे। तो अगर आप थोड़े पैरेलल्स ड्रॉ कर पाओ CNN और ANN के बीच में, तो जो भी आपने बैक प्रोपगेशन ANN में पढ़ा था उस कॉन्सेप्ट को आप काइंड ऑफ यूज़ कर सकते हो CNN में। तो that is the whole idea of this video कि हमें CNN और ANN के बीच में नॉट ओनली डिफरेंसेस बट जो सिमिलैरिटीज़ हैं वो भी समझने की कोशिश करनी है। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। थोड़ी देर के लिए हम लोग क्या करते हैं कि एक बार फिर से एकदम स्क्रैच से समझने की कोशिश करते हैं कि इमेज डेटा के ऊपर CNN और ANN कैसे काम करते हैं। ठीक है, थोड़ी देर के लिए हम लोग मान लेते हैं कि हमारे पास एमनिस्ट डेटा सेट है, हमारे पास एमनिस्ट डेटा सेट है जो बेसिकली कलेक्शन ऑफ इमेजेस है 28 बाई 28 पिक्सल्स का, और उसमें कोई एक डिजिट है। ठीक है, और हम इमेज क्लासिफिकेशन टास्क कर रहे हैं। तो लेट्स डिस्कस कि ANN इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेगा, CNN इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेगा। सो अगर आपको याद होगा तो ANN में क्या होता है कि आप ये जो 28 बाई 28 पिक्सल्स हैं आप इसको वन डी में लेके आते हो, ये फ़िलहाल एक मैट्रिक्स है, टू डी है, आप इसको वन डी में लेके आओगे तो you will get 28 multiplied by 28 inputs, 784 जो भी होता है, 784 इनपुट्स। उसके बाद what you do is you create your hidden layers. जितने भी आपको हिडन लेयर्स बनाने होते हैं आप उतने हिडन लेयर्स बनाते हो, और फाइनली आपका output layer will be a softmax layer, और ये फुली कनेक्टेड लेयर्स है सारे, these are all fully connected layers. ठीक है, तो ANN इस तरीके से काम करता है। CNN कैसे काम करता है कि CNN सबसे पहले इस इमेज को टू डी फॉर्म में ही यूज़ करेगा, और यहाँ पर होते हैं फिल्टर्स, जैसा हमने डिस्कस किया था। मान लो ये एक फिल्टर है थ्री क्रॉस थ्री का, और इससे फिर बनता है एक फीचर मैप, राइट। सो मान लो हमारे पास ये 28 बाई 28 था, ये थ्री बाई थ्री है, तो ये 26 क्रॉस 26 का हमारे पास एक फीचर मैप बन गया। ठीक है, फीचर मैप बनने के बाद आप क्या करते हो कि आप सबसे पहले ये फीचर मैप है which is basically a matrix of numbers, आप इसमें एक बायस ऐड करते हो। ठीक है, सो होता क्या है, for every filter that you have, you have a bias value. So अगर आपके पास एक और फिल्टर होता तो उसके लिए एक और बायस होता बी टू। ठीक है, तो आप क्या कर रहे हो, यहाँ पे जितने भी नंबर्स हैं उन सब में ये बायस ऐड करते हो। लेट्स से बायस का वैल्यू 1 है तो आप सारे नंबर्स में 1 ऐड करते हो। एक बार जब आप ये कर लेते हो उसके बाद आप क्या करते हो, इस पूरी चीज़ को एक एक्टिवेशन फंक्शन में भेजते हो लाइक रेल्यू, और एक बार जब ये हो जाता है तो फिर इसके बाद आप मैक्स पूलिंग लेयर लगाते हो, उसके बाद आप फ्लैटन करते हो, फ्लैटन करने के बाद आप फिर फुली कनेक्टेड लेयर में उसको भेज देते हो, और लास्ट में there is a softmax layer जहाँ पे आपको आउटपुट मिलता है। But this is how CNN works and this is how ANN works. अब यहाँ पर मैं आपका ध्यान खींचना चाहता हूँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ के ऊपर कि किस तरीके से ANN और CNN काइंड ऑफ सिमिलर भी हैं। There are differences but they are also similar. ठीक है, ध्यान से देखो कैसे। सो, यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, आपके पास 784 इनपुट्स हैं और आप उसको अगले लेयर में पास कर रहे हो लाइक दिस, और ये सारे वेट्स हैं। और आप CNN में क्या कर रहे हो, CNN में आपका ये इमेज है, आप उसको एक फिल्टर से कॉन्वोल्यूशन ऑपरेशन करवा रहे हो और रिजल्टेंट में आपको क्या मिल रहा है, एक फीचर मैप। इस फीचर मैप में आप क्या ऐड कर रहे हो, बायस, और फिर इस पूरी चीज़ को आप किस में भेज रहे हो, रेल्यू में। अब अगर आप ध्यान से देखो तो there are certain similarities also. ठीक है, ध्यान से देखना।
सो नोटिस करने वाली चीज़ ये है कि ANN का हर नोड और CNN का फिल्टर आर काइंड ऑफ सिमिलर, सोच के देखना। सो ANN में क्या हो रहा है कि ये आपके इनपुट्स हैं x one, x two, x three, इस तरीके से एक्स सेवन एटी फोर तक आपके इनपुट्स हैं। आप क्या कर रहे हो, इन इनपुट्स को इन वेट्स के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हो, W two, W three and so on. So basically this is happening, W one X one plus W two X two plus dot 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 W seven eighty four X seven eighty four. सबसे पहले आप ये निकाल रहे हो, जैसे आप ये निकाल रहे हो उसके बाद आप इस नोड का बायस ऐड करते हो और उसके बाद आप इस पूरी चीज़ को किसी एक्टिवेशन फंक्शन में भेज देते हो like ReLU. If you think carefully, ये फिल्टर भी एक सिमिलर चीज़ ही कर रहा है। तो आप क्या कर रहे हो, सबसे पहले आप यहाँ पर इस फिल्टर को कॉन्वॉल्व करा रहे हो। सो जब आप कॉन्वॉल्व करा रहे हो, अगर ये थ्री क्रॉस थ्री फिल्टर है तो आप यहाँ की नाइन वैल्यूज़ को पकड़ रहे हो, ये इनपुट में जो इतने पिक्सल्स हैं इनको पकड़ रहे हो, और आप ये सेम काम कर रहे हो x one W one, because यहाँ पे ये जो वैल्यूज़ हैं ये सारी की सारी वैल्यूज़ आपकी वेट्स हैं। मैंने बताया था आप CNN में जो आपकी वैल्यूज़ होती हैं, अ, फिल्टर के अंदर वो आपके ट्रेनेबल होते हैं, वही आपके वेट्स होते हैं। तो आप x one W one plus x two W two dot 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 करके एक्स नाइन डब्ल्यू नाइन निकाल रहे हो, फिर उसमें इस फिल्टर का जो भी बायस है आप उसको ऐड कर रहे हो और फिर आप इस पूरी चीज़ को रेल्यू में पास कर रहे हो, तो आपको फाइनली ये वाला नंबर मिल रहा है, ठीक है। फिर आप फिल्टर को थोड़ा सा मूव करा रहे हो तो आपको सेम प्रोसेस से ये वाला नंबर मिल रहा है, फिर ये मिल रहा है, फिर ये मिल रहा है। तो मैं बस आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि ऐसा नहीं है कि CNN बिल्कुल ही अलग चीज़ है। I know थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ा सा वर्किंग प्रिंसिपल डिफरेंस है। यहाँ पर टू डी, अ, कैप्चर करने के लिए, टू डी पैटर्न कैप्चर करने के लिए ये सेम चीज़ थोड़ा सा अलग तरीके से काम कर रही है, बट आप एक पैटर्न, कॉमन पैटर्न नोटिस कर सकते हो कि यहाँ पर भी आप डॉट प्रोडक्ट करके बायस ऐड करके एक्टिवेशन फंक्शन को दे रहे हो, यहाँ भी आप डॉट प्रोडक्ट करके बायस ऐड करके एक्टिवेशन फंक्शन को दे रहे हो, और ऐसा आप बार बार स्लाइड करते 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 चले जा रहे हो, ठीक है, to capture the two D, uh, spatial arrangement of pixels. But the basic principle is same. यहाँ पर ये वेट्स को आप ट्रेन करते हो, यहाँ पर आप ये फिल्टर वैल्यूज़ को ट्रेन करते हो। तो एक बार जब मैंने इस पर्सपेक्टिव से देखा CNN को कि हाँ यार थोड़ा सा सिमिलैरिटी तो है ANN के साथ, तो फिर मेरे लिए जो ट्रेनिंग वाला जो प्रोसेस था, बैक प्रोपोगेशन समझने का जो प्रोसेस था, वो थोड़ा ईजी हो गया, अ, इन CNN, ठीक है। तो ये तो बात हो गई सिमिलैरिटी की। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ रहा है। एक बात और, कल को अगर आप यहाँ पर एक और फिल्टर ऐड करते हो तो इसका खुद का एक बायस होगा और ये सारी वैल्यूज़ आप ट्रेन करोगे तो it's, it will be as if कि आप एक नया नोड ऐड कर रहे हो ANN में, ठीक है। तो अगर आपको एक काइंड ऑफ शॉर्टकट के थ्रू याद रखना है, आप रफली ऐसा समझ सकते हो कि ANN के नोड्स और CNN के फिल्टर्स सिमिलरली ऑपरेट करते हैं, ठीक है। मतलब एग्जैक्टली सेम नहीं, बेसिक प्रिंसिपल सेम है, बट यहाँ पे ये एक साथ सारे के सारे इनपुट पे काम करता है, यहाँ पर आप, अ, चंक्स में विंडो की मूवमेंट के ऊपर इनपुट लेते हो, ठीक है। That is the only difference. Otherwise बाकी का जो सारा काम है, बायस ऐड करना या फिर, अ, रेल्यू फंक्शन अप्लाई करना, ये सारा का सारा काम सेम होता है, ठीक है। तो ये अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया कि what is the similarity, what is the similarity between ANN and CNN, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा दोनों के डिफरेंसेस के बारे में समझाता हूँ। डिफरेंस समझने के पहले एक छोटा सा टास्क दे रहा हूँ मैं आपको, एक छोटा सा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ। आपका काम है वीडियो को पॉज करना, आंसर निकालना, कमेंट में अपना आंसर लिखना। ध्यान से सुनो। मान लो हमारे पास एक इमेज है and this is a three D image, R G B image है ये, और इस इमेज का साइज है two twenty eight by two twenty eight by three, ठीक है। और थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि हमारे पास three by three by three के सिक्सटी फोर, अ, सिक्सटी फोर नहीं, मान लो फिफ्टी फिल्टर्स हम लोग यूज़ कर रहे हैं। तो ऑब्वियसली आपको पता है कि आपको एक फीचर मैप मिलेगा, एक फीचर मैप मिलेगा, अ, जिसका साइज होगा, अ, two twenty six by two twenty six comma fifty, हमें ये टेंसर मिलेगा, ठीक है। आपका टास्क ये है कि आपको सोच करके बताना है कि इस CNN में, अभी भूल जाओ कि आगे मैक्स पूलिंग लेयर है या क्या है, आगे का सब कुछ भूल जाओ, आपको बस यहाँ तक में बताना है कि कितने Learnable Parameters होंगे। You have to tell me this. Video को पॉज करो और एक बार सोचो कि ये जो CNN हम बना रहे हैं, जहाँ पे ये इमेज है और ये जो फिल्टर है, मल्टीपल फिल्टर्स है, 50 फिल्टर्स हैं, कितने लर्नेबल या ट्रेनेबल पैरामीटर्स होंगे, ये आपको बताना है।
The right answer is 1400। I hope आप सही से आंसर कर पाए। ध्यान से देखो कैसे। सो, हमारे पास एक जो फिल्टर है उसमें टोटल मिला के three comma three comma three weights हैं, राइट, विच बेसिकली मीन्स हमारे पास 27 वेट्स हैं एक फिल्टर में। इस तरह के हमारे पास कितने फिल्टर्स हैं? 50। तो टोटल मिला के वेट्स कितने हो गए? 1350 वेट्स। बट हर फिल्टर का खुद का एक बायस वैल्यू भी है जो ट्रेनेबल होता है, तो प्लस 50 कितना हो गया? 1400। This is the right answer. I hope अब आप किसी भी गिवन CNN का लर्नेबल या Learnable Parameters कैलकुलेट कर सकते हो, राइट। अब इस क्वेश्चन को थोड़ा सा मैं चेंज कर रहा हूँ, ठीक है। एक क्वेश्चन को चेंज करके ये बोल रहा हूँ मैं कि मान लो थोड़ी देर के लिए कि हम एक बहुत बड़ा इमेज ले रहे हैं, 1080,1080,3, बहुत बड़ा इमेज ले रहे हैं। तो अब आपको बताना है कि इस इमेज के चेंज होने के बाद ये वाला चीज़ बिल्कुल सेम है, फिल्टर्स हम सेम साइज का ले रहे हैं, उतने ही फिल्टर्स, 50 फिल्टर्स ले रहे हैं। Now you have to tell, tell me कि कितने Learnable Parameters होंगे। This is the question. Again pause करो वीडियो, सोचो और अपना आंसर बताओ। Again the answer is 1400। Change नहीं होंगे Learnable Parameters, उतने ही रहेंगे। सोच के देखो ना, आपके वेट्स और आपके बायसेस तो उतने ही हैं, वो डिपेंड ही नहीं करते इनपुट इमेज के साइज के ऊपर। And that is the best part about CNN। Do you remember मैंने पहला पॉइंट क्या बोला था? कंप्यूटेशनल कॉस्ट। क्यों हो जाता है कंप्यूटेशनल कॉस्ट कम? क्योंकि CNN में आपके कितने Learnable Parameters होंगे ये इनपुट के ऊपर डिपेंड नहीं करता, ये इस बात पे डिपेंड करता है कि आपका फिल्टर साइज क्या है और आपने कितने फिल्टर्स इंप्लीमेंट कर रखे हैं। आप और भी बड़ा इमेज ले आओ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आपका number of Learnable Parameters will be same, right. But सोच के देखो, अगर आपने ANN बनाया होता तो ANN में क्या होता? अगर शुरू में 228 बाई 228 बाई 3 होता तो आप पहले इसको फ्लैटन करते, तो आपके पास इनपुट में 228 मल्टीप्लाइड बाय 228 मल्टीप्लाइड बाय 3 होता एज योर इनपुट, फिर आपका हिडन लेयर होता। तो ऑब्वियसली यहाँ पे वेट्स कितने होंगे, ये अगर इनपुट में x है और हिडन लेयर में y यूनिट्स हैं, तो यहाँ पे वेट्स कितने होंगे, x मल्टीप्लाइड बाय y। सो अगर आपका x बढ़ जाए, विच इज़ अगर आपका इनपुट 1080 मल्टीप्लाइड बाय 1080 मल्टीप्लाइड बाय 3 हो जाए, तो ऑटोमेटिकली इस x के बढ़ने की वजह से इस लेयर में जो वेट्स हैं वो भी बढ़ जाएंगे, मिलियंस में चले जाएंगे। तो that is why ANN का ये डिसएडवांटेज है कि जब आप इमेजेस के साथ काम करोगे तो जैसे जैसे आप इमेज को बढ़ाते हो वैसे वैसे आपकी ये वेट्स भी बढ़ जाते हैं, ट्रेनिंग स्लो हो जाता है। But you can easily see कि CNN का आर्किटेक्चर ऐसा है, डिज़ाइन ऐसा है कि वो डिपेंड ही नहीं करता कि इनपुट साइज़ क्या है इमेज का। आप कितने भी बड़े इनपुट साइज़ को ले आओ कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बिकॉज आपका वेट्स किस चीज़ पर डिपेंड कर रहा है कि आपके फिल्टर का साइज़ क्या है और उसका नंबर क्या है, नंबर ऑफ फिल्टर्स कितने हैं, ठीक है। तो ये क्लियर कट डिफरेंस आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। और ऑब्वियसली अगर ये नंबर ऑफ वेट्स बढ़ेंगे तो ओवरफिटिंग का चांस भी बढ़ जाता है इन ANN। तो इन शॉर्ट मैंने आपको ये तीनों पॉइंट्स काइंड ऑफ इस video में डिस्क्राइब किए कि कंप्यूटेशन कॉस्ट क्यों ज़्यादा है ANN में, ओवरफिटिंग क्यों ज़्यादा हो सकता है और किस तरीके से टू डी वाला चीज़ कैप्चर करता है CNN। यहाँ पर you can see because of this design आप ऑटोमेटिकली जब विंडो को स्लाइड करते हो तो आप टू डी जो भी, अ, पिक्सल्स का अरेंजमेंट है उसको कैप्चर कर पा रहे हो, ठीक है। तो आई होप आपको थोड़ा आइडिया मिला CNN और ANN के बारे में, थोड़ा पर्सपेक्टिव गेन हुआ। ये video इसलिए इंपॉर्टेंट था बिकॉज हम नेक्स्ट video जो पढ़ने वाले हैं वो है बैक प्रोपोगेशन इन CNN। वहाँ पे मैं चाहता था कि आपके अंदर ये समझ हो कि कैसे CNN ANN से अलग भी है और कैसे CNN ANN के जैसा भी है, ठीक है। ये अंडरस्टैंडिंग आपको नेक्स्ट video में बहुत हेल्प करेगा, जहाँ पे हम सीखेंगे कि एक CNN को ट्रेन कैसे किया जाता है using the back propagation algorithm, ठीक है। So that's it for the video.
So that was the video guys. I hope आपको ये छोटा सा आइडिया समझ में आया। अब ये आइडिया आप नोटिस करोगे आगे के वीडियोस में जब हम बैक प्रोपगेशन पढ़ेंगे CNN में, वहाँ पे आपको काम आएगा, ठीक है। सो अगर video पसंद आया तो लाइक कर देना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe. That's it from my side. मिलते हैं नेक्स्ट video में। बाय।